नागालैंड में वन्यजीवों के संरक्षण की शुरुआत सबसे पहले खोनोमा अभ्यारण्य से हुई थी। इससे ये पूरा इलाका हरा भरा हो गया, जंगली जानवर, पक्षी आबाद हो गए। इसके बाद सरकार ने इसे कानूनी मंजूरी दे दी।
वन्यजीवों के संरक्षण के प्रति खोनोमा के लोगों की सोच और सामुदायिक पहल पूरी दुनिया के लिए मिसाल बन गई है। यह बात काबिलेगौर है कि नागालैंड में वन्यजीवों के संरक्षण की शुरुआत सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में खोनोमा अभ्यारण्य की स्थापना से हुई थी।
नाइन्टी सेवन ते আমাখান फॉरेस्ट कंजर्वेशन तो प्रोग्राम शुरू কৰিছে। प्रपोजल खान तो सब रेडी হৈছে। नाइनटीन नाइन्टी एट ते আমাখান टोटल बैन হৈছে।
The government of Nagaland, they spent a huge amount of money, but it uh, did not bring any changes. But when people of Khonoma were take up the challenges for conservation of our forest, it make a success.
यहाँ विलेज काउंसिल है जो गांव की प्रशासनिक व्यवस्था देखता है। सामुदायिक पहल का नतीजा ये रहा कि यहाँ के लोगों ने जीवन शैली में बदलाव किया। यहाँ शिकार प्रतिबंधित किया गया, लोगों की वनों पर निर्भरता कम हुई और खामोश जंगल फिर गुलजार हो गया। भारत सरकार ने दो हज़ार एक में पहले सत्तानवे स्क्वायर किलोमीटर में बने खोनोमा nature conservation और Tragopan Sanctuary को कानूनी मंजूरी दी। फिर साल दो हज़ार पाँच में खोनोमा ग्राम को भारत का पहला हरित ग्राम का दर्जा देते हुए तीन करोड़ की राशि पुरस्कार स्वरूप दी गई।
जब खोनोमा में टूरिज़्म की बात हुई तो उसके पहले भारत सरकार के एक प्रोग्राम के अंतर्गत जो कि यू एन डी पी द्वारा संस्तुत था, उस प्रोग्राम के अंदर खोनोमा को green village बनाने की बात चली। तो ग्रीन तो खैर खोनोमा हमेशा से ही रहा है, हमेशा हरियाली रही है वहाँ पे। तो green village के अंतर्गत उन्होंने अपनी सारी जो रूफ टॉप्स भी जो है ग्रीन पेंट कर दी और पूरा ये इंश्योर किया गया कि चारों तरफ ग्रीनरी रहे। उन्होंने उसी समय कुछ समय पहले ये डिसाइड किया था कि जो ट्रागोपान है ये एक एंडेंजर्ड बर्ड स्पीसीज है जो कि स्टेट बर्ड है नागालैंड का, उसको बचाने के लिए उन्होंने कई हेक्टेयर का एरिया जो है वो खुला छोड़ दिया था ट्रागोपान बर्ड सेंचुरी के नाम से। ये यूनिक बात है जो कि केवल खोनोमा ने की। और अब आज अगर आप जाके वहाँ देखेंगे तो आपको ट्रागोपान वहाँ पे घूमता हुआ आवाज़ करता हुआ मिलेगा। तो जो जंगल बिल्कुल खामोश हो गए थे पंछियों की आवाज़ों से, उनमें आवाज़ें गूंजने लगी।